Hello students, welcome to our channel. Myself Amandeep Kaur Hunjra और मैं आपको जो है फ़िज़िक्स का क्लास इलेवेंथ का सिलेबस करा रही हूँ। तो आज हम जो शुरू करने वाले हैं वो है सिस्टम ऑफ यूनिट्स। तो अभी तक जिसने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर दे और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। आप मुझे भी फॉलो कर सकते हो, मेरा भी यूट्यूब चैनल है अमनदीप कौर हुंजरा के नाम से, तो आप वहाँ से जाके आप मुझे जो है फिज़िक्स रिलेटेड आपको अगर कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप वहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो शुरू करते हैं। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है need for measurement, the measuring process, concept of mass, concept of length, concept of time. तो सबसे पहले जो है हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमें मेज़र ही क्यों करनी है, कोई भी कोई भी चीज़ को हम मेज़र ही क्यों करना चाहते हैं, नीड फॉर मेज़रमेंट। देखो फिज़िक्स क्या होती है, फिज़िक्स वो ब्रांच है साइंस की जो नेचुरल और नेचर से रिलेटेड फिनोमिनास के साथ डील करती है। तो उसके लिए जो है हमें कुछ क्वांटिटीज़ को मेज़र करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि आपने क्या किया, आपने जो है छत से बॉल फेंकी, तो आपने छत से बॉल फेंकी तो आप जानना चाहते हो कि कितना टाइम लगेगा उस बॉल को नीचे आने के लिए, ठीक है। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पे आप मैंने बोला कि आपने क्या किया, आपने किसी रूफ टॉप से बॉल को नीचे फेंका, तो जब आप नीचे फेंकोगे तो आपको पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा क्या इसका डिस्टेंस है, ग्राउंड से इस रूफ टॉप का डिस्टेंस आप जानना चाहते हो, ये ऑब्जेक्ट नीचे ही क्यों गिर रही है, वाई, ये रीज़न, इसका क्या लॉजिक है कि ऑब्जेक्ट जो है वो ऊपर ही क्यों नहीं रह गई, नीचे क्यों गिर रही है अगर हम उसे नीचे फेंक रहे हैं तो। उसके बाद कितना टाइम लगेगा, कितना टाइम लगेगा कि ये जो बॉल है नीचे ग्राउंड को टच कर जाएगी, कितना टाइम लगेगा। तो इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस थे इन सब का आंसर्स क्या था कि हमें जो है मेज़रमेंट करनी पड़ेगी डिस्टेंस की। डिस्टेंस हमें पता होगा तो हम बता सकते हैं कि कितना डिस्टेंस है इन बॉल से ग्राउंड का। उसके बाद टाइम को हमें मेज़र करना पड़ेगा, कितना टाइम लेगा बॉल जो है नीचे आने के लिए। And the third one is जो बॉल है उसका मास, मास क्या है। और जब हमें मास पता लग जाएगा बॉल का तो हम ये देखेंगे कि मास जो है वो टाइम के साथ वेरी करता है क्या, मास और टाइम के बीच में कोई रिलेशन है। अगर मैं हैवी बॉल फेंकूंगी तो वो कितना टाइम लेगी नीचे आने के लिए, और अगर मैं लाइट बॉल फेंक रही हूँ तो वो कितना टाइम लेगी नीचे आने के लिए। तो इन सब के आंसर्स के लिए हमें क्या करना ज़रूरी था, हमें जो है डिस्टेंस, टाइम, मास, इस तरह के जितने भी मेजरमेंट्स हैं ये करने बहुत ज़रूरी थे। तो this is all about your need for measurement. तो हमें जैसे कि आप एग्जाम्पल एक और दे रखा है, जैसे कि आप क्या करते हो, बल्ब है, आपने बल्ब ऑन किया तो वो क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। तो उस जब इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है तो उसकी क्या लगती है, कॉस्ट लग के हमारे पास आती है। तो इसका एनर्जी कितनी कंज्यूम हो रही है इसको मेज़र करना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर किसी बच्चे का टेम्परेचर हो जाता है, मान लो कोई बच्चा बीमार है, उसका फीवर हो गया, तो हमें टेम्परेचर बॉडी का चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं ऑब्जर्वेशन और मेज़रमेंट जो है ना वो क्या है, बैकबोन है फिजिक्स की। तो हमें जो है हमेशा जो है मेज़रमेंट की ज़रूरत पड़ती है आपके फिजिक्स से रिलेटेड कोई भी कंसेप्ट को जानने के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है आपका द मेजरिंग प्रोसेस। तो मेजरिंग प्रोसेस क्या होगा, तो उससे पहले एक छोटी सी मैंने कल आपको डेफिनेशन कराई थी, जिसने लास्ट लेक्चर नहीं देखा वो देख के आए। फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है? A quantity that can be measured and in terms of which logic of physics या फिर laws of physics are described is called physical quantity. Physical quantity क्या होती है? वो क्वांटिटी जिनको हम मेज़र कर सकते हैं और जिनकी मदद से हम फिजिक्स के लॉज को डिस्क्राइब कर सकते हैं, वो आपकी क्या होती है? फिजिकल क्वांटिटी। अब आप कोई लेंथ है, इस ऑब्जेक्ट की मुझे लेंथ जाननी है तो आप इसे मेज़र कर सकते हो, तो लेंथ क्या है आपकी? फिजिकल क्वांटिटी है। आप किसी ऑब्जेक्ट का टाइम जानना है तो वो भी क्या है आपकी? फिजिकल क्वांटिटी, आप उसे मेज़र कर सकते हो। तो मेजरिंग प्रोसेस में क्या है, सबसे पहले जो है यूनिट क्या होती है ये पता होना चाहिए। देखो मेजरिंग प्रोसेस क्या है, basically the standard chosen should be obviously be the same as the nature of the quantity to be measured. तो यहाँ पे क्या कह रखा है, जो क्वांटिटी हम मेजर करना चाहते हैं उसके, उसका जो स्टैंडर्ड होगा ना, जो भी हम स्टैंडर्ड यूज कर रहे हैं जिससे हम उस क्वांटिटी को मेजर कर रहे हैं, वो हमेशा सेम नेचर का होना चाहिए जो क्वांटिटी का नेचर है। वो कैसे, जैसे कि यूनिट ऑफ लेंथ जो है वो हमेशा लेंथ की होनी चाहिए, इन टर्म्स ऑफ लेंथ ही होनी चाहिए, ये नहीं कि आप यूनिट लेंथ की यूनिट जो है कुछ और ही बना रहे हो। तो सबसे पहले यूनिट ही क्या होती है, तो an arbitrary chosen standard of measurement of a quantity which is accepted internationally is called unit of quantity. तो क्या कह रखा है कि कोई भी ऐसी आर्बिट्ररी हमने जो है स्टैंडर्ड लिया है जिससे हम किसी भी क्वांटिटी को मतलब मेज़र कर पा रहे हैं और वो इंटरनेशनली भी एक्सेप्ट हुआ है, वो क्या कहलाएगी आपकी यूनिट कहलाएगी। जैसे कि एग्जांपल लिया हुआ है, मान लो मेरे पास ये ए बी है, दिस इज योर लेंथ, ठीक है, आपको क्या करना है, इस लेंथ को मेज़र करना है। तो मैंने क्या किया, मैंने एक मीटर रोड ली, ठीक है, मैंने मीटर रोड ली, तो ए, मीटर रोड क्या होती है, यानी कि वन मीटर रोड कितनी है, वन मीटर है। तो आपको कम से कम कितनी रोड रखनी पड़ेगी ताकि आप इस लेंथ को मेज़र कर सको। तो मैंने देखा कि मैंने तीन रोड्स रखी और तीन रोड्स में जो है ये पूरी लेंथ क्या हो गई, मेज़र हो गई। तो हमारे पास क्या है, थ्री क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यू है लेंथ ए बी की, और मीटर क्या है, यूनिट है मेजरमेंट की। तो ए बी किसके इक्वल आ जाएगा आपका, थ्री मीटर के इक्वल आ जाएगा, यानी कि वन मीटर एक रोड रखी, सेकंड रोड रखी, थ्री थर्ड रोड रखी, तो पूरी क्वांटिटी पूरी लेंथ जो है वो किसके इक्वल है, थ्री मीटर के इक्वल है। तो हमने यहाँ से देखा जो पूरी क्वांटिटी है वो क्या है, numerical value into size of its unit, ठीक है। तो हमने मीटर एज अ यूनिट हमने सेलेक्ट की थी, तो क्यू जो है वो क्या है, एन इंटू यू के इक्वल है। एन क्या है आपका न्यूमेरिकल वैल्यू और यू क्या है आपका साइज ऑफ यूनिट्स। अब यहाँ पे क्या कह रखा है, जो मैग्नीट्यूड है यूनिट का वो क्या हो सकता है, सेम हो सकता है, whatever be the units of measurement. N one U one क्या हो, यू वन यू टू क्या हो, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन क्यू जो है हमारा मैग्नीट्यूड जो है टोटल वो क्या हो सकता है, सेम हो सकता है। कैसे, जैसे मैं ये कह सकती हूँ कि जो थ्री मीटर होता है ना, जो थ्री मीटर होता है थ्री मीटर जो लेंथ है ना वो three hundred metre three hundred centimetre के इक्वल है। अब यहाँ पे देख रहे हो Q is equal to N U है, एक बार हमारे पास एन क्या है, थ्री है, ठीक है, और एक बार यूनिट क्या है हमारे पास, मीटर है। तो इसको कह लो N one U one, N one हमारे पास थ्री है और एन टू क्या है हमारे पास, एन वन हमारे पास थ्री है और यू वन हमारे पास क्या है, मीटर है। ऐसे ही सेकंड केस में हमने क्या लिया, एन वन हमारे पास थ्री हंड्रेड है, न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी है, थ्री हंड्रेड है, और यू वन हमारे पास कितना है, यू टू हमारे पास कितना है, सेंटीमीटर। तो एन वन थ्री है, यू वन एम है, एन टू थ्री हंड्रेड है, यू टू सेंटीमीटर है। तो लेकिन three M is equal to three hundred centimetre है, यानी कि क्वांटिटी तो सेम रह गई, मैग्नीट्यूड क्वांटिटी का तो सेम है, लेकिन एन वन यू वन ये क्या कर सकते हैं, वेरी कर सकती है, डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यू वन यू टू क्या है, दो मेजरिंग यूनिट्स हैं, एन वन एन टू क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यू। अब यहाँ से देखो जो यू वन है ये मेजरिंग यूनिट मीटर जो है वो बड़ा होता है आपका सेंटीमीटर से, मीटर हमेशा बड़ा होता है आपका सेंटीमीटर से, ठीक है। तो आप देख रहे हो यू वन बड़ा है यू टू से और एन वन क्या है, छोटा है एन टू से। तो यहाँ से ये दो चीजें निकल के आई कि यू वन बड़ा है अगर यू टू से तो एन टू बड़ा होगा एन वन से। तो इस केस का मतलब ये है कि यू जो है, जो यूनिट है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है न्यूमेरिकल वैल्यू के। तो यूनिट क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है न्यूमेरिकल वैल्यू के। जितना ज़्यादा नंबर होगा उतनी कम यूनिट होगी, समझ रहे हो, जितना ज़्यादा नंबर होगा, जितना ज़्यादा नंबर होगा उतनी छोटी यूनिट होगी, ठीक है। और जितनी छोटी यूनिट होगी उतना, जितनी छोटी, जितनी बड़ी यूनिट होगी उतना छोटा नंबर होगा, ठीक है। यानी कि you big होगा तो एन क्या होगा, स्मॉल होगा। हमने देखा you big है, मीटर बड़ा है, तो न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है, छोटी है। ऐसी यू स्मॉल है, एन क्या है, लार्ज है। क्लियर हो गया। यू हमारा स्मॉल है, यूनिट हमारी छोटी है, सेंटीमीटर छोटा होता है मीटर से, तो एन हमारा न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगी, बहुत ज़्यादा है। तो ये इंपॉर्टेंट था कि हमने कंसेप्ट ऑफ, कंसेप्ट ऑफ, अ, आपका यूनिट के अंदर हमने ये फॉर्मूला हमें लर्न रखना है, Q is equal to N U. Next है कंसेप्ट ऑफ मास। मास क्या होता है, mass of body is defined as the quantity of matter in the body which can never be zero. अब देखो कोई भी बॉडी है उसका जो आप कह सकते हो मास होगा वो कभी भी क्वांटिटी के अंदर जो भी मैटर के अंदर जो भी क्वांटिटी होगी वो कभी भी जीरो नहीं हो सकती। इसका कुछ ना कुछ वेट होगा, इसका कुछ ना कुछ मास होगा। तो यहाँ पे यही कह रखा है जो मास होगा बॉडी का वो क्या होगा, quantity of matter in the body which can never be zero, ठीक है। अब ये जो मास होता है ये कोई भी हमने इस ये बॉडी रखी है, इसके अलावा मैं कोई और बॉडी भी रख दूँ तो इनका इसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये नहीं होगा इसका मास कम हो जाएगा इसका मास ज़्यादा हो जाएगा, तो एक दूसरे से अफेक्ट नहीं होते हैं। आप कहीं पे भी ले जाओ, इसका वेट मैं कुरुक्षेत्र जाके कर रही हूँ, मैं पानीपत जाके इसी का ही वेट कर रही हूँ, तो इसका वेट उतना ही आएगा जितना कि है, यानी कि जितना मास इसका है उतना ही आपको मास शो होगा। इसके बाद एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो है कि ये जो मास होता है वो टू टाइप्स का होता है, inertial mass and gravitational mass. Inertia mass क्या होता है? जो भी measure of inertia of body, जो बॉडी का वेट मेजर है, ठीक है। और ग्रेविटेशनल मास क्या होता है? जो अर्थ की तरफ जो बॉडी अट्रैक्ट होके आ रही है उसका मास जो है उसका मेजर हमें क्या दे देता है? ग्रेविटेशनल मास, ठीक है। एक तो जो इनर्शिया बॉडी ने प्रोसेस किया है वो है आपका इनर्शियल मास, लेकिन जो ग्रेविटेशनल पुल की तरफ से जो कोई भी ऑब्जेक्ट अट्रैक्ट होके आ रही है उसका मेजर अगर हम कर रहे हैं तो वो क्या है आपका ग्रेविटेशनल मास है। और दोनों मासेस क्या होते हैं? सेम होते हैं। जैसे कि यूनिट ऑफ मास में देखो हमारे पास जो यूनिट है मास की वो क्या है आपकी किलोग्राम है। कंसेप्ट ऑफ लेंथ में देखो यहाँ पे लेंथ क्या होती है? Is the distance of separation of between two any two points at the two extreme ends of the object. तो यहाँ पे हमारे पास मान लो ये ऑब्जेक्ट है, इसके मैंने दो एक्सट्रीम पॉइंट्स लिए, इस, इस ऑब्जेक्ट के दो एक्सट्रीम पॉइंट्स क्या होंगे? ये दोनों। तो ये दो एक्सट्रीम पॉइंट्स जो हैं इन दोनों के बीच की सेपरेशन हमें क्या दे देती है? ये मान लो ऑब्जेक्ट इतनी बड़ी थी, इन दोनों का एक्सट्रीम पॉइंट एक का यहाँ लाई कर रहा है, एक का मान लो यहाँ लाई कर रहा है, तो इन दोनों का एक्सट्रीम पॉइंट जो होगा ना वो हम इन दोनों का सेपरेशन हमें क्या दे देगा? लेंथ दे देगा। और लेंथ को आप हमेशा किसमें मेजर करोगे? मीटर में मेजर करोगे, ठीक है। मोस्ट कॉमन यूनिट जो होती है लेंथ की क्या होती है आपकी? मीटर होती है। क्लियर हो गया कि कोई भी दो किसी भी ऑब्जेक्ट के दो एक्सट्रीम पॉइंट्स जो है हमें क्या दे देते हैं, उनका सेपरेशन हमें क्या दे देता है, यानी कि उनका डिस्टेंस जो है वो हमें क्या दे देता है, आपका लेंथ दे देता है। इसके बाद है कंसेप्ट ऑफ टाइम। टाइम क्या होता है? आइंस्टाइन कहते हैं टाइम क्या है, time is what clock reads. जो क्लॉक रीड करती है वो क्या है आपका। तो टाइम की डेफिनेशन देख लेते हैं। और time is a measure of duration between the occurrence of two events. So दो इवेंट्स के बीच का जो ड्यूरेशन है वो हमें क्या देता है, टाइम देता है। और हम इस तरह से भी कह सकते हैं time as a measure of the duration for which an event last. कितनी देरी तक जो इवेंट है वो हो रहा है वो हमें क्या देता है, टाइम देता है। तो टाइम की मोस्ट कॉमन यूनिट है आपकी सेकंड्स। और आपको कुछ ऐसे फिनोमिनाज हैं जो अपने आप ही क्या करते रहते हैं, रिपीट होते रहते हैं। जैसे हार्ट बीट है, हार्ट बीट जो है और आपकी जो क्लॉक एक तरह का क्लॉक का काम करती है। हार्ट बीट जो है रेगुलरली क्या होती रहती है, रिपीट होती रहती है। जैसे कि क्लॉक जो है टक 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 करके रिपीट होती है, वैसे ही हमारी जो क्लॉक है वो कौन सी है, आपकी हार्ट बीट है, ठीक है। और आपको पता है कि अर्थ जो है अपनी एक्सिस के अबाउट रोटेट करती है और इस साथ साथ जो है सन के अबाउट जो है रोटेट करती है। तो ये कुछ ऐसे फिनोमिनाज हैं जो हमें बताते हैं कि टाइम क्या हो रहा है, ठीक है।
टाइम को मेज़र करने में मदद करते हैं। तो आपके पास एक डेफिनेशन और आपको याद रखनी है। वन सेकेंड जो है, देखो टाइम को हम मेज़र करते हैं सेकेंड्स में और वन सोलर डे हमें डिफाइन करना है। तो वन सोलर डे क्या होता है? Is the time interval between the two successive noons. तो दो नून्स के बीच का जो टाइम इंटरवल है वो हमें क्या देता है? वन सोलर डे देता है। तो अगर लेंथ निकालनी है सोलर डे की ओवर एन ईयर, पूरे एवरेज करके अगर लेंथ अगर मुझे फाइंड आउट करनी है सोलर डे की पूरे साल की, तो वो क्या होगी आपकी मीन सोलर डे होगा। तो वन मीन सोलर डे जो है वो क्या होगा? ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। तो ट्वेंटी फोर आवर्स यानी कि twenty four into sixty minutes और twenty four into sixty into sixty seconds यानी कि eight six four zero zero seconds. So one mean solar second किसके इक्वल है? वन बाय में eight six four zero part of a mean solar day. तो ये आपको एक चीज़ और इम्पोर्टेंट याद रखनी है। तो बेसिकली टाइम क्या होता है? टाइम क्या होता है आपका कि कितनी देरी तक इवेंट जो है वो चल रहा है, वो आपका क्या है? टाइम है। तो अभी के लिए इतना ही। तो सब्सक्राइब कर लें अपना ये चैनल और आगे हम जो है कल शुरू करेंगे fundamental units and derived units. ये मैंने थोड़ा सा आपको करा दिया था अपने प्रीवियस लेक्चर में, तो वहाँ से देख के चले। तो हम आगे जो पढ़ेंगे वो है आपके पास चॉइस ऑफ स्टैंडर्ड यूनिट्स, किस तरह से जो हम चूज़ करते हैं यूनिट्स को। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।